दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दोबारा से बताने वाला हूं कि रीट के फॉर्म में आप किस तरीके से करेक्शन कर सकते हैं। अब आप ये बोलेंगे कि भैया दोबारा से क्यों वही जानकारी बताने वाले हैं, तो मैं उस जानकारी को यहाँ पर कवर नहीं करने वाला हूँ। मैं यहाँ पर कुछ नई जानकारी बताने वाला हूँ। और काफी सारे कमेंट्स मेरे उस वीडियो पर आ रहे थे जो मैंने पुरानी रीट के फॉर्म में करेक्शन से रिलेटेड डाली थी, तो उन कमेंट्स को भी यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। यानी कि थोड़े बहुत जो कमेंट करेक्शन से रिलेटेड है उन कमेंट्स को मैं यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। तो वहां पर मुझसे कई लोग ये कई कैंडिडेट ये पूछ रहे थे कि फॉर्म को वहां पर हटाना कैसे है। जैसे कि मैंने उस पुरानी वाली वीडियो में बताया था कि भैया आपको यहाँ पर फॉर्म को हटाना पड़ेगा पुराने वाले फॉर्म को, तभी आप दोबारा से फॉर्म को, जैसे आपने दो फॉर्म यहाँ पर फिल कर दिए हैं तो एक फॉर्म को जो आपका गलत है वो यहाँ पर हटाना पड़ेगा आपको। तो उसको कैसे हटाना है उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। और साथ में यहाँ पर मैं आपको इसके कस्टमर केयर का, मतलब इनके कस्टमर केयर का जो नंबर है वो भी आपको देने वाला हूँ कि जिस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आपसे यहाँ पर कोई भी मिस्टेक हुई तो यहाँ पर करेक्शन में मतलब करेक्शन आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, तो किस तरीके से करेक्शन कर सकते हैं उनसे थोड़ी बहुत राय विमर्श आप कर सकते हैं। और वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से सिर्फ एक ही गुजारिश है, दबा दीजिए फटाफट लाल वाली बटन को और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा। फिर भी आपको कोई भी समस्या रह जाती है वीडियो खत्म होते होते तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और हाँ, वीडियो के आखिरी में आप लोगों के लिए खास खबर होने वाली है। अगर आप भी वैकेंसी मतलब भर्ती वगैरह देखते रहते हैं तो वीडियो के आखिरी में आप लोगों के लिए गुड न्यूज होने वाली है। तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखिएगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं, मतलब ये जो मैंने आपको बताया था पहले नोटिफिकेशन में आपको दिखा देता हूँ मैंने क्या बताया था लास्ट वाली वीडियो में। यहाँ पर मैंने एक पॉइंट में बताया था, यदि किसी भी अभ्यर्थी ने एक से अधिक आवेदन किए हैं, यानी कि कोई भी ऐसा केस पाया जाता है जिसमें एक से ज्यादा आवेदन हो जाते हैं एक ही कैंडिडेट के, यानी कि एक फॉर्म में आपसे कोई मिस्टेक हो गई है तो क्या वो दोबारा से फॉर्म को फिल कर सकता है। तो मैंने उसमें बताया था आप दोबारा से फॉर्म को फिल कर सकते हैं, लेकिन इन्होंने बताया है कि एक से अधिक आवेदन किया है किसी भी कैंडिडेट ने तो पुनः वेबसाइट पर इस हेतु स्वयं द्वारा भरे गए आवेदन पत्र में से किसी एक का चयन करना होगा, यानी किसी एक को चुनना होगा आपको, अन्यथा दो या अधिक आवेदन करने वाले अभ्यर्थी के समस्त फॉर्म निरस्त कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर इन्होंने ऐसा कुछ बताया था कि एक अभ्यर्थी किसी एक फॉर्म में मिस्टेक हो जाए तो वो दोबारा से फॉर्म फिल कर सकता है, लेकिन उसको दोबारा से वेबसाइट पर जाकर किसी एक फॉर्म को चुनना पड़ेगा और एक फॉर्म को हटाना पड़ेगा। ये मैंने पुरानी वाली वीडियो में बताया था जो कि यहाँ पर दे रखा है। लेकिन जब मैंने इनके कस्टमर केयर अधिकारी से बात की तो उन्होंने मुझसे ये बोला कि भैया आप दोबारा से फॉर्म को फिल कर सकते हैं, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपसे एक फॉर्म में मिस्टेक हो जाती है, ये आपकी हेडेक है, आपको रुपये दोबारा देना पड़ेगा, आपका जो रुपये पुरानी फीस का कट चुका है वो आपका रिफंड नहीं किया जाएगा और आपको दोबारा से फिर से चार्ज कटवाना पड़ेगा। अगर आपकी मिस्टेक हो जाए, मतलब पुराने फॉर्म में कोई गलती है तो ही आप दोबारा से फॉर्म फिल कीजिए, वरना फॉर्म को फिल नहीं कीजिए। अगर आप एक ही डिटेल को दो बार या तीन बार फिल कर देते हैं, आपकी कोई भी मिस्टेक यहाँ पर नहीं पाई जाती है और आपने मतलब कोई भी क्रिमिनल एक्टिविटी की तरह, मतलब ये कोई क्रिमिनल एक्टिविटी होती है कि आप एक ही सेम डिटेल को यहाँ पर दो या तीन बार फिल कर देते हैं। ये इसके ये ऐसा केस होता है जैसे मान लीजिए आपके मन में कोई ऐसा सिस्टम चल रहा है, आपके मन में कोई ऐसा विचार चल रहा है कि भैया मैं एक जगह पेपर दे दूंगा, अगर वहां से क्लियर नहीं होता मेरा एग्जाम तो मैं दूसरी जगह भी पेपर देके देख लूंगा, तीसरी जगह भी पेपर देके देख लूंगा। तो मतलब आपके मन में ऐसी कोई बात चल रही है कि आप यहाँ पर दो तीन जगह एग्जाम देके देखना चाहते हैं कि इस वजह से यहाँ पर सभी फॉर्म निरस्त कर दिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आपके फॉर्म में कोई मिस्टेक हो गई है, ये मैं अपनी मर्जी से नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ पर मैंने इनके कस्टमर केयर अधिकारी से बात की, उन्होंने मुझे साफ साफ ऐसा बताया कि अगर आपकी एक फॉर्म में कोई मिस्टेक हो गई है तो आप दोबारा से यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं, आपकी पेमेंट रिफंड नहीं की जाएगी और आपको दोबारा से पेमेंट कटवानी पड़ेगी दूसरे फॉर्म को फिल करने के लिए, सबमिट करने के लिए। और फॉर्म आपका सबमिट होना चाहिए पूरा कंप्लीटली, तो ये आपका दूसरा फॉर्म मान्य किया जाएगा। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं क्या एक फॉर्म को हमें हटाना है। तो भैया यहाँ पर आपको पुराने भरे हुए फॉर्म को नहीं हटाना है। वैसे मैंने लास्ट वाली वीडियो में ये बताया था कि आपको वहाँ पर हटाना पड़ेगा, लेकिन मैंने खुद इसके फॉर्म को खोल के देखा तो वहाँ पर मुझे कोई भी ऑप्शन ऐसा दिखाई नहीं दिया, ना ही इनके कस्टमर केयर अधिकारी ने मुझे बताया कि भैया आपको ये पुराना वाला फॉर्म हटाना पड़ेगा। मैंने उनसे पूछा भी तो उन्होंने मना कर दिया, ऐसी कोई भी यहाँ पर बात नहीं है। बस आपको बताने के लिए ये वीडियो मैं दोबारा से बना रहा हूँ कि जो इन्फॉर्मेशन उस पुरानी वाली वीडियो में रह गई थी, मैंने सोचा उसको भी बता देता हूँ। और हाँ दोस्तों, आप लोगों के लिए कस्टमर केयर का नंबर है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, जो कि इसके मेन नोटिफिकेशन नहीं दे रखा है, दूसरे वाले नोटिफिकेशन में दे रखा है। अब दूसरा वाला जो नोटिफिकेशन है वो आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से, जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर लिखा हुआ है instruction F A Q for REET 2022। इसको जब आप क्लिक करेंगे इस वाली लिंक पर तो ये वाला नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा। अब इस नोटिफिकेशन में पेज नंबर तीन पे हम देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये क्वेश्चन है, आवेदन भरने में अगर कोई समस्या आ रही है तो मैं क्या करूं। तो इसके लिए यहाँ पर इन्होंने उत्तर दे रखा है। इसके लिए आप पोर्टल पर दिए गए हेल्पलाइन नंबर, यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर एक दे रखा है, यहाँ पर दूसरा दे रखा है, यहाँ पर तीसरा दे रखा है और चौथा भी दे रखा है। इनमें से किसी भी हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, अगर आपके फॉर्म में मिस्टेक भी हो गई है तो करेक्शन के लिए आप इनसे पूछ सकते हैं क्या भैया यहाँ पर दूसरा फॉर्म फिल करना सही है या गलत है। जैसे कि मैंने पता किया था, तो मतलब मैंने आप लोगों की तसल्ली के लिए पता किया था, मैंने तो फॉर्म भर नहीं रहा, बस आप लोगों की समस्या का समाधान करने के लिए मैंने यहाँ पर पता किया था, तो सोचा आप लोगों को भी बता दूं। अगर आपको आवेदन पत्र भरने में भी कोई समस्या आ रही हो तो आप इनसे कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हैं। वैसे मैंने उससे रिलेटेड भी एक वीडियो बना दी कैसे आपको इसके फॉर्म को फिल करना है, तो आप वीडियो को भी देख सकते हैं। दोबारा से फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो भी आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा, जिसमें मैंने डिटेल में बताया, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है मैंने, इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। जिसमें मैंने डिटेल में बताया कि कैसे आपको रीट के फॉर्म को फिल करना है स्टेप बाय स्टेप, साथ में फोटो डॉक्यूमेंट वगैरह कैसे अपलोड करने हैं वो भी मैंने उस वीडियो में बता रखा है। तो वीडियो को फटाफट देख लीजिए अगर आप दोबारा से फॉर्म फिल करने की सोच रहे हैं, लेकिन उससे पहले आप इनके कस्टमर केयर से कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हैं। और हाँ, अब आप लोगों के लिए जो जरूरी जानकारी थी वो ये थी कि मैंने एक TELEGRAM CHANNEL बनाया है जिसमें हर हफ्ते जो रोजगार पत्रिका आती रहती है, यानी कि वैसे रोजगार पत्रिका का चार्ज कटता है, अगर आप डाउनलोड करेंगे रोजगार पत्रिका तो यहाँ पर पंद्रह बीस रुपये आपको चार्ज देना पड़ेगा, लेकिन मेरी TELEGRAM CHANNEL पे आपको फ्री में मिल जाएंगी। तो आप फटाफट मेरे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखी है, साथ में मेरे ब्लॉगिंग चैनल की भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप चाहें तो मेरे ब्लॉगिंग चैनल को भी देख सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।